So hello guys, welcome back to carosiast. मेरा नाम है Dikshant और मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए एक नई video लेके आ चुका हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मुझे सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं हर अल्टरनेटिव डे आप लोगों के लिए ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़े अपडेट के ऊपर एक video लेके आता हूँ। तो आज की इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं जो honda amaze का facelift आने वाला है उसके बारे में। होंडा जो है वो इंडियन मार्केट के अंदर मेनली अपनी सीडेंस के कारण पॉपुलर है, चाहे वो होंडा सिटी हो, चाहे वो होंडा सिविक हो, चाहे वो honda amaze हो। इसकी जो सीडेंस है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है इंडियन मार्केट के अंदर। फिलहाल जो होंडा सिविक है वो इंडियन मार्केट के अंदर डिसकंटिन्यू कर दी गई है, लेकिन वो भी बहुत जल्दी वापस लाई जाएगी। अभी जो होंडा है वो इंडियन मार्केट के अंदर दो सीडेंस ऑफर करती है, एक होंडा सिटी और एक है honda amaze. होंडा सिटी अभी रिसेंटली उसको एक जनरेशन अपडेट मिला था और अब जो honda amaze है उसको भी एक मिड लाइफ facelift जो होता है वो मिलने वाला है। उसको होंडा ने अभी थोड़ा टाइम पहले अपनी वेबसाइट के ऊपर भी टीज़ किया था और अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर भी एक video जो है उसके रिलेटेड रिलीज़ करी। तो इस video के अंदर हम बात करेंगे उन सारे फीचर्स के बारे में जो उसके अंदर नए एड ऑन होने वाले हैं, क्या क्या एक्सटीरियर और इंटीरियर में चेंजेस होने वाले हैं। अभी थोड़ा टाइम पहले मतलब उसकी जो रिसेंट इमेजेस है वो भी रिवील हो चुकी है और वो देख के जो सबसे पहला चेंज हमें दिख पाता है वो रहता है इसके अंदर जो अलॉय व्हील्स हैं उनकी डिज़ाइन चेंज कर दी गई है। ये अपनी जो होंडा सिटी का प्रीवियस जनरेशन था, मतलब जो फोर्थ जनरेशन था, वहाँ से सोर्स किए गए हैं। ये फिफ्टीन इंचेस के अलॉय व्हील्स हैं और ये जो है अभी जो करंट जनरेशन के अलॉय व्हील्स है उससे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा अपर मार्केट का जो लुक है वो honda amaze को प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद अगर फ्रंट के अंदर जो चेंजेस हैं उनकी बात करें तो इसके अंदर हमें जो नई ग्रिल मिलती है, जो कि अब हेडलैम्प्स के साथ इंटीग्रेट होकर मतलब कनेक्ट हो जाती है उनके साथ, उसके ऊपर हमें क्रोम की एक बड़ी सी स्ट्रिप देखने को मिलती है। और जो हेडलैम्प्स है उसके अंदर भी मतलब जो ओवरऑल प्रोफाइल है उसके अंदर कोई चेंज नहीं किया गया, लेकिन अब इसके अंदर हमें एलईडी प्रोजेक्टर का सेटअप देखने को मिलेगा और इसके साथ जो इसके फॉग लैम्प्स है वो भी हमें एलईडी देखने को मिलेंगे। हेलोजेंस का पूरा गेम हट चुका है क्योंकि अभी के टाइम पे जो इंडियन मार्केट है उसके अंदर एलईडीज़ का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, तो अब honda amaze के अंदर भी हमें जो है एलईडीज़ देखने को मिल जाएंगे। उसके साथ अगर रियर की बात करें तो रियर के अंदर हमें जो C shaped LED tail lamps देखने को मिलेंगे, क्रोम गार्निश देखने को मिलेगी, जो कि जो पूरा बम्पर है लोअर बम्पर रियर का उसको रीडिज़ाइन किया गया और उसके नीचे दो रिफ्लेक्टर्स के बीच में क्रोम की स्ट्रिप दी जाएगी जो एज ए लुक प्रोवाइड करेगी, जो दोनों रिफ्लेक्टर्स को कनेक्ट भी करेगी। और उसके साथ इंटीरियर के अंदर भी हमें डैशबोर्ड है उसके ऊपर सेटिन सिल्वर कलर का इंसर्ट देखने को मिलेगा, जो कि इस कार को और ऊपर का जो अपर मार्केट लुक है वो प्रोवाइड करेगा कैबिन के अंदर, और जो प्रीमियम फील है वो प्रोवाइड करेगा। उसके साथ जो और फीचर्स के एडिशन है उसके अंदर हमें मिल जाएगी जो ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स है वो देखने को मिल जाएंगे। रियर व्यू कैमरा के अंदर अब हमें मल्टीपल एंगल्स देखने को मिल जाएंगे, गाइडलाइंस मिल जाएगी जो कि अडेप्टिव हो सकती है। जो डोर हैंडल्स है उसके ऊपर हमें क्रोम का इंसर्ट देखने को मिल जाएगा और जो और जो फॉग लैम्प्स है उसके ऊपर भी हमें जो क्रोम का सराउंड है वो देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इसके इंजन ऑप्शंस के अंदर कोई चेंज होने वाला है तो उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं होने वाला है। होंडा जो है जो पहले इसके अंदर दोनों इंजन देती थी वही इसके अंदर देखने को मिलेंगे। इसके अंदर अभी भी हमें 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन मिलेगा और उसके साथ हमें 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिलेगा। जो पेट्रोल इंजन है वो प्रोड्यूस करेगा 90 पी एस की पावर और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और इसके साथ हमें फाइव स्पीड का मैनुअल और एक सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। और इस कार का एक सबसे अमेजिंग फीचर जो पहले था वो अभी भी इसके अंदर कंटिन्यू रह जाएगा कि अगर आप सीवीटी ट्रांसमिशन लेते हैं तो 10 लाख रुपए के अंदर सबसे पहली ऐसी कार ये बन जाएगी जो आपको पेडल शिफ्टर जो है वो प्रोवाइड कर देगी। और अगर डीजल इंजन की पावर ऑप्शंस की बात करें तो डीजल इंजन जो है वो हमें हंड्रेड पी एस की पावर और 200 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोवाइड करेगा। ये भी हमें फाइव स्पीड के मैनुअल और एक सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ देखने को मिल जाएगा। जैसा मैंने आपको बताया इसके अंदर पेडल शिफ्टर्स भी मिलते हैं और उसके साथ जो honda amaze है वो इकलौती ऐसी सीडैन है, मतलब कॉम्पैक्ट सीडैन जो सेगमेंट है उसके अंदर इकलौती ऐसी सीडैन है जिसके अंदर हमें डीजल सीवीटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इसके कॉम्पिटिशन्स की तो honda amaze compete करती है Maruti Suzuki Dzire, Hyundai Aura, Tata Tigor और फोर्ड एस्पायर जैसी कार्स के साथ। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो जो इसकी प्राइस है वो ज़्यादा कुछ चेंज नहीं होगी। अभी इसकी प्राइस जो है six point three two lakhs से स्टार्ट हो गए इलेवन पॉइंट इलेवन लैक्स तक जाती है। और जो फेसलिफ्ट आने वाला है उसके बाद ज़्यादा प्राइस के अंदर चेंज हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। जो फेसलिफ्ट है वो एटीन्थ ऑफ अगस्त को लॉन्च होगा। और अगर आप इसको अभी बुक करना चाहते हैं तो इसकी प्री बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप होंडा फ्रॉम होम जो होंडा की ऐप है उससे बुक करते हैं तो आपको जो बुकिंग अमाउंट है वो फाइव थाउजेंड देना पड़ेगा। और अगर आप डीलरशिप पे जाके बुक करते हैं तो जो बुकिंग अमाउंट रहेगा वो रहेगा ट्वेंटी वन थाउजेंड। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you.